Are you a lazy student? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। ये है रिचर्ड फाइनमैन। आप इन्हें the famous Feynman technique के थ्रू जानते होंगे। 1918 से 1988 के बीच उन्होंने क्वांटम मैकेनिक्स डेवलप की, नोबेल प्राइज जीता और उस दौरान वो दुनिया के सबसे फेमस साइंटिस्ट भी थे। ये तो शायद सभी जानते होंगे, पर जो बात लोग नहीं जानते वो ये है कि कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में उनके कॉलीग्स उन्हें लेजी एंड केयरलेस मानते थे। इनफैक्ट फाइनमैन ने 1981 में एक इंटरव्यू में एडमिट भी किया था, मैं बहुत इररिस्पॉन्सिबल हूँ एंड मैं सबको यही कहता हूँ कि मैं कुछ भी नहीं करता। जब रिचर्ड फाइनमैन जैसे लोग लेजी हो सकते हैं तो मेरे और आप जैसे लोगों के लिए क्या ही उम्मीद बची है। इन टुडेज वीडियो में आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करूंगी जो आपके बहुत काम आएगी, खासकर उन लोगों के लिए जो बहुत लेजी हैं। इन टिप्स के थ्रू आप अपनी एक्टिविटीज़ को स्मार्टली शेड्यूल कर पाओगे, जिससे आपके लिए प्रोक्रेस्टिनेट करना या चीज़ों को पोस्टपोन करना मुश्किल होगा। Tip number 3 is the most interesting one. ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कंसिस्टेंट रहने में स्ट्रगल करते हैं। सो मेरे नहीं बट अपने फ़ायदे के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। ये चीज़ें आपको इंटरनेट पे शायद ही कहीं सुनने को मिलेंगी, so get ready for some exciting stuff. सबसे पहली चीज़ है, never forget that you are a master procrastinator. कई बार जब हम अपने लिए डेडलाइंस या टारगेट्स रखते हैं तो हम खुद को ओवर एस्टिमेट करते हैं। जैसे ये असाइनमेंट, ये तो आराम से हो जाएगा, इसके लिए 7 दिन बहुत टाइम है। ये टेस्ट, इसके लिए तो सिर्फ 3 चैप्टर्स पढ़ने हैं, एक हफ्ते में आराम से हो जाएगा। When you make plans like that, आप ये कंसिडर नहीं करते कि आप उस एक हफ्ते में कितना टाइम प्रोक्रेस्टिनेट करके वेस्ट करने वाले हो। You forget कि एक्चुअली ऐसा कभी नहीं हुआ है कि आपने टाइम से पहले अपने डेडलाइंस मीट किए हों या किसी टेस्ट से पहले आप 100% प्रिपेयर्ड थे, नो मैटर वो कितना ही ईजी या डिफिकल्ट क्यों ना हो। Never underestimate the power of a common man procrastinating. So every time आप किसी इंपॉर्टेंट चीज़ के लिए प्लान कर रहे हो तो हमेशा अपने लिए अलग डेडलाइंस रखो जो कि रियल डेडलाइन के 1-2 दिन पहले हो। This will ensure कि आप वक्त से पहले उस चीज़ को फिनिश करोगे एंड लास्ट मिनट पैनिक नहीं करोगे। ये सिर्फ प्रोक्रेस्टिनेशन के लिए ही नहीं बल्कि इन जनरल भी अप्लाई करता है। कई बार लोग जेन्युइनली दूसरी चीज़ों में बिजी हो जाते हैं एंड वो अपने डेडलाइंस के लिए वक्त नहीं निकाल पाते। बट अगर आप अपने दिमाग में उन डेडलाइंस को प्रीपोन कर लोगे तो आप प्रोएक्टिवली उनके लिए टाइम निकालोगे एंड उन्हें फिनिश करोगे। नेक्स्ट पॉइंट से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, आप में से कई स्टूडेंट्स होंगे जो अभी Class 10th से 11th में आए हैं या फिर 11th finish करके 12th में आए हैं और बाकी स्टूडेंट्स की तरह आपका भी सपना होगा टू क्रैक NEET या जेईई। तो आप सभी के लिए एक सरप्राइज है, UNACADEMY LEARNING FESTIVAL. 7 दिन के लिए unlimited access to Unacademy's JEE and NEET UG plus subscription.
Yes, you heard it right. यानी जो चीज़ पहले अनअकैडमी पे पेड थी वो फ्री हो गई है। इस अनलिमिटेड एक्सेस में आपको क्या क्या मिलेगा? जितनी भी लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस हैं आपको उनका एक्सेस मिलेगा। इसके साथ 24/7 डाउट सॉल्विंग, आपको फ्री स्टडी मटेरियल्स मिलेंगे जो कि टॉप एजुकेटर्स ने बनाए हैं। साथ ही practice questions, mock test and PYQs सबका एक्सेस मिलेगा। लेकिन याद रहे, आपको 15 मार्च से पहले इसमें एनरोल करना है। एंड एनरोलमेंट प्रोसेस एकदम सिंपल है। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करो, फिर अपना मोबाइल नंबर एंटर करो, OTP डाल के वेरीफाई करो और बस अब फाइनल स्टेप में अपना गोल सेलेक्ट कर लो, जेईई या NEET, डन। अब ऐप डाउनलोड करो and start your preparation. Not to mention ये आपकी ऑनगोइंग प्रिपरेशन के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होगी। याद रहे 15 मार्च लास्ट डेट है, तो उससे पहले एनरोल कर लो एंड इस फ्री एक्सेस का पूरा फायदा उठाओ। Coming back to the video, next thing is actually a time management strategy जो आपके प्रोक्रेस्टिनेशन को कंट्रोल करने में हेल्प करेगी। ऑल्दो इसे मैंने पहले भी एक वीडियो में मेंशन कर रखा है, बट इस बार मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको इसे कैसे अप्लाई करना है। लोग, पूरे दिन कुछ और होना हो, दो चीज़ें ज़रूर होंगी। जैसे जैसे दिन निकलता जाएगा आपके एनर्जी लेवल्स गिरते जाएंगे एंड पावर ऑफ टेम्पटेशंस बढ़ती जाएंगी। पावर ऑफ टेम्पटेशंस का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपके अराउंड जो डिस्ट्रैक्टिंग एलिमेंट्स है, जैसे आपका फ़ोन, नेटफ्लिक्स, सोशल मीडिया, उनकी टेम्पटिंग पावर बढ़ती जाती है एंड आपके लिए उन्हें नो बोलना और डिफिकल्ट होता जाता है। ये डैन एरियली की थ्योरी है from the book the honest truth about dishonesty. And this makes so much sense क्योंकि हम सभी खुद को फोकस्ड एंड डिसिप्लिन रखने के लिए इन सभी डिस्ट्रैक्शन से दूर करते हैं, सेल्फ कंट्रोल मेंटेन करते हैं, बट दिन के एंड तक वो और भी टफ होता जाता है एंड अल्टीमेटली हम गिव अप करके उन डिस्ट्रैक्शंस में उलझ जाते हैं। सो जब आप अपना daily routine प्लान कर रहे हो then इस चीज़ को ज़रूर कंसिडर करो। वो चीज़ें जिसमें high energy and high concentration की ज़रूरत होती है उन्हें दिन की शुरुआत में करो, क्योंकि दिन की शुरुआत में हमारी energy levels and concentration levels high होते हैं, तो इस टाइम पे आप नेचुरली एक फोकस स्टेट में रहते हो। आपको अपने ब्रेन को फोर्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप चीज़ें ईजिली एंड एफर्टलेसली अंडरस्टैंड करते हो। सो अपने दिन को अच्छे से यूटिलाइज करने के लिए divide your day into 3 parts. जो सबसे डिफिकल्ट एंड चैलेंजिंग सब्जेक्ट हो उसे दिन की शुरुआत में करो, जैसे सब्जेक्ट्स लाइक फिजिक्स, केमिस्ट्री और एनी अदर सब्जेक्ट जिसे पढ़ने में आपको ज़्यादा जोर आता हो या जो कॉन्सेप्ट हैवी हो उसे first thing in the morning करो। दिन के सेकेंड हाफ में वो सब्जेक्ट्स पढ़ो जो कंपेरेटिवली ईजी हो, जैसे हिस्ट्री और ज्योग्राफी, क्योंकि ये सब्जेक्ट्स फैक्ट हैवी होते हैं एंड कॉन्सेप्ट हैवी नहीं, तो यहाँ आपको सिर्फ मेमोराइज करने की ज़रूरत पड़ेगी। So you can do them during this time. And night time में वो चीज़ें करो जो ईजी हो। So I remember I used to do all of my numerical subjects at the end of the day, because numericals में आपको सिर्फ एक्सरसाइजेस सॉल्व करने होते हैं, आपको कुछ मेमोराइज नहीं करना पड़ता।
सो इवन if मैं रात को बोर होती थी या मुझे पढ़ाई करने का मन नहीं करता था, तो मैं गाने सुनते सुनते 2 से 3 एक्सरसाइजेज सॉल्व कर देती थी। सो यहाँ पॉइंट ये है कि क्योंकि आपको पता है कि जैसे जैसे दिन गुजरेगा आपके प्रोक्रेस्टिनेट करने के चांसेस बढ़ते जाएंगे, तो आपको मेक श्योर करना है कि आप दिन की शुरुआत में ही अपनी इंपॉर्टेंट चीज़ें टैकल कर रहे हो एंड आप कुछ भी रात के लिए पोस्टपोन नहीं कर रहे। इसे आप पोस्टपोन करने के चक्कर में एक पूरा दिन वेस्ट नहीं करोगे एंड अपने दिन को अच्छे से यूटिलाइज भी करोगे। अगर आपको ऐसी वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं तो मेक श्योर आपने सब्सक्राइब के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर रखा है, क्योंकि सिर्फ सब्सक्राइब करने से यूट्यूब आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन दे ज़रूरी नहीं है। So subscribe and press the notification bell on. Now the third point is a little debatable, लेकिन कुछ भी कंक्लूड करने से पहले listen to the entire explanation. Use motivation if it's difficult to be consistent. I know, debatable, but please bear with me. Let's face it, ideally हर कोई चाहता है कि हम एक डिसिप्लिन लाइफस्टाइल फॉलो करें, टाइम पे सोए, टाइम पे उठे, टाइम पे पढ़ने बैठे और पढ़ते रहे पढ़ते रहे पढ़ते रहे। बट ये एवरी टाइम पॉसिबल नहीं है। There are days जब आप जेन्युइनली फोकस करने में स्ट्रगल करते हो। सम डेज आप इतना फोकस्ड एंड मोटिवेटेड फील करोगे कि 3 दिन की पढ़ाई एक दिन में फिनिश कर लोगे। एंड सम डेज आप इतना लो एंड बोर्ड फील करोगे कि 3 दिन की पढ़ाई एक हफ्ते में भी फिनिश नहीं कर पाओगे। So learn to be flexible. अगर बहुत कोशिश करने के बावजूद भी आप कंसिस्टेंट नहीं हो पा रहे हो, then it's okay. In motivational highs का फ़ायदा उठाओ। जब आपका फोकस हाई हो, मोटिवेशन हाई हो एंड आप जेन्युइनली पढ़ना एंजॉय कर रहे हो, then make the most of those moments. No matter ये मोमेंट्स कितने ही रेयर क्यों ना हो, जब भी आपका इंटरेस्ट एट इट्स पीक हो, utilize all of your passion for the subject and double your performance. अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप रोज़ सुबह उठकर सोच रहे हो कि आज पढ़ने का मन कर रहा है नहीं, क्योंकि वो कभी नहीं करेगा। It's about knowing with complete honesty कि कब आपको खुद को एक्स्ट्रा पुश करने की ज़रूरत है एंड कब नहीं, कब मेहनत करने में फ़ायदा है एंड कब नहीं। Consistent and discipline lifestyle in general अच्छी चीज़ है, बट यहाँ गोल ये नहीं है कि आप कोई रूटीन फॉलो करो या डिसिप्लिन मेंटेन करो। गोल है एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाना। It doesn't matter आप एवरी डे पढ़ाई करके अच्छे मार्क्स लाओगे या कम एफर्ट में अच्छे मार्क्स लाओगे। लाइफ में जितना कंसिस्टेंट होना ज़रूरी है, उससे कई ज़्यादा फ्लेक्सिबल एंड रिसोर्सफुल होना ज़रूरी है। So you don't have to feel guilty अगर आप इरेगुलर हो या आप फोकस करने में स्ट्रगल करते हो या आप अपने प्लान्स को प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। जब तक आपको पता है कि आप ऑनेस्टली कोशिश कर रहे हो एंड आप फेवरेबल कंडीशंस में इससे और अच्छे तरीके से पढ़ पाओगे, then it's okay to take a break. Take a break, fall behind, catch up with 10x power and go ahead. Spend less time feeling guilty and more time feeling confident that you will make it happen whether you're consistent or not.
So I hope you like the video. जाने से पहले do check out Unacademy learning festival. याद रहे 15 मार्च लास्ट डेट है, तो उससे पहले एनरोल कर लो एंड इस फ्री एक्सेस का पूरा फ़ायदा उठाओ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें एंड बहुत अच्छी लगी तो शेयर भी करें। Thanks for watching and stay focused.